Well, in this video we are going to study about the variation of acceleration due to gravity with depth. अब हम इस वीडियो में ये देखते हैं कि यदि हम अर्थ सरफेस से पहले हम इस सरफेस के ऊपर यहाँ एक मास पॉइंट को रखते हैं जिसका कोई मास m है, और वहाँ हम देखते हैं कि इस पॉइंट और अर्थ के, अर्थ में कितना फोर्स ऑफ अट्रैक्शन होगा। चलिए हम ये देखते हैं कि इस पॉइंट के ऊपर, for the point mass, for the point mass on the surface of earth, यदि आप पॉइंट मास को अर्थ सरफेस के ऊपर रखते हैं तो force of attraction between the centre of earth and the point mass of mass m, यदि मान लो इस पॉइंट पार्टिकल का मास m है तो कितना फोर्स ऑफ अट्रैक्शन फील करेगा, जो हमने ऑलरेडी पिछले वीडियो में किया था, जी एम और ये mass of earth divided by radius of earth हो जाएगा R E square, right. So इसको हम इक्वेशन नंबर वन कह देते हैं। और इस पॉइंट के ऊपर on the surface of earth यदि हम ग्रेविटी लिखें तो हम यह कह सकते हैं कि gravity on the surface of earth क्या होगा, force by mass point, right. तो आपके पास आ जाएगा G and this is mass of earth upon radius of earth का स्क्वायर हो जाएगा। इसको हम इक्वेशन नंबर टू कह सकते हैं। अब हम क्या करते हैं कि हम अपने इस मास को यहाँ से उठाते हैं और हम किसी पॉइंट पी पर ले जाते हैं। हम इसको कोई पॉइंट पी रख देते हैं, will mark this as point P. इस पॉइंट पी पर ले जाते हैं और ये पॉइंट पी कहाँ है, ये कोई depth D, uh, inside the surface of earth है। अब इस पॉइंट पर जाने के बाद आपका जो फोर्स ऑफ अट्रैक्शन होगा वो कुछ अलग तरीके का हो जाएगा। उसमें क्या होगा कि आपका जो शेल थ्योरम हम इसमें इस्तेमाल करेंगे कि जो ये शेल है, इस शेल के अंदर जो मास है वो अर्थ का मास तो फोर्स ऑफ अट्रैक्शन में कंट्रीब्यूट करेगा, पर ये जो ये वाला शेल है, ये वाला शेल है, इन दो शेल्स के लिए जो ये मास है वो अंदर है, इसलिए जब हम शेल के अंदर किसी मास को रखते हैं तो उसके पर जो नेट फोर्स ऑफ अट्रैक्शन होता है वो ज़ीरो होता है। इसलिए ये जो दो शेल हैं वो फोर्स ऑफ अट्रैक्शन में कंट्रीब्यूट नहीं करेंगे, और ये शेल, ये शेल, ये शेल, ये शेल और ये शेल, ये सारे शेल जो हैं वो इस मास के की वजह से जो फोर्स ऑफ अट्रैक्शन होगा उसमें कंट्रीब्यूट करेंगे। तो हम सबसे पहले ऐसा लिख देते हैं, let M S be the mass of the shell, let M S be the mass of the shell, mass of the shell, having a radius, इसका जो रेडियस होगा वो हम स्मॉल are कह देते हैं, एंड स्मॉल are क्या होगा, ये हो जाएगा R E minus D, right. So यहाँ देख सकते हो आपकी जब आप डेप्थ डी, अ, नीचे चले जाते हो, यहाँ आप इतना नीचे चले गए तो जब आपका रिमेनिंग डिस्टेंस है ये वाला, अब ये रह जाएगा small R is equal to R E minus D, right. अब हम लिखते हैं the force of attraction, the force of attraction between mass point and shell of mass M S, वो क्या होना चाहिए, ये देखिए ये हो जाएगा, हाँ, ये force at a depth D, ये आ जाएगा, ग्रेविटेशनल कांस्टेंट उतना ही रहेगा, मास भी उतना रहेगा जिसको आप ज़मीन के अंदर लेके गए, और ये अब अर्थ का पूरा मास नहीं आएगा, मास ऑफ that shell आ जाएगा, जो अंदर के शेल हैं जो कंट्रीब्यूट करेंगे, या जिनके लिए इस मास के अंदर की ओर जो शेल बनेंगे वो सारे ही इसमें कंट्रीब्यूट करेंगे, पर बाहर वाले ये शेल कंट्रीब्यूट नहीं करेंगे। इसलिए इसके अंदर जो मास है जिसको हम कह सकते हैं एम एस, इसको ऐसे लिख देते हैं एम एस, तो यही कंट्रीब्यूट करेगा जो इसके अंदर अंदर है, इसके बाहर वाला कंट्रीब्यूट नहीं करेगा। इसलिए हमें लिख दिया G M M S upon, जो अब डिस्टेंस रह जाएगा आर ई माइनस डी का स्क्वायर आ जाएगा, राइट। सो इसको हम इक्वेशन नंबर थ्री कह सकते हैं। अब हम इसको कह सकते हैं कि gravity at a depth D is equal to F D upon M, उसका तो फार्मूला यही रहेगा। तो ये हमारे पास रह जाएगी G mass of that shell और दोनों मास के सेंटर के बीच में जो डिस्टेंस होगा उसका स्क्वायर हो जाएगा। This is equation number four. अब हम देखें कि हमारा जो बेसिकली ग्रेविटी का फार्मूला है वो मास ऑफ अर्थ की फॉर्म में है, इसमें एम ई है, और gravity of at depth D जो है वो मास ऑफ द शेल की फॉर्म में है। हम कोशिश करते हैं कि हमारा फार्मूला मास ऑफ अर्थ की फॉर्म में ही होना चाहिए, इसलिए हम मास ऑफ दिस शेल को मास ऑफ द अर्थ के साथ एक रिलेशन बना के लिखते हैं। हम जानते हैं जो मास का फार्मूला होता है ना, मास का फार्मूला होता है वो होता है वॉल्यूम इनटू डेंसिटी, इसको हम इस्तेमाल करते हैं। तो आपके पास आ जाएगा मास ऑफ द शेल क्या हो जाएगा, वॉल्यूम ऑफ द शेल। तो वॉल्यूम ऑफ द शेल हो जाएगा four by three pi R cube. R ये जो रेडियस हुई वो आर ई माइनस डी हो जाएगी।
ये देखिए, आप यहाँ देखें ज़रा ध्यान से, यहाँ हम ये लिख देते हैं, ये जो स्मॉल are है ये है आर ई माइनस डी, हम इसी की बात कर रहे हैं। तो यहाँ रेडियस ये हो जाएगी और इंटू डेंसिटी जो है इसकी यूनिफॉर्म है, इसको हम इक्वेशन नंबर पाँच कह देते हैं। इसी तरीके से जो मास ऑफ अर्थ होगा वो आ जाएगा, वॉल्यूम ऑफ the earth कितना होगा, four by three pi radius of earth का cube into density of the earth, equation number six हो गया। अब हम इन दोनों को कंपेयर करते हैं। देखिए, mass of the shell upon mass of earth, इसका रेशो यदि हम बनाएँगे तो हमारे पास क्या होगा, आ, हमारे पास रह जाएगा डेंसिटी के साथ डेंसिटी कैंसिल हो जाएगी, फोर बाई थ्री के साथ यहाँ फोर बाई थ्री कैंसिल हो जाएगा, पाई के साथ पाई कैंसिल हो जाएगा, तो आपके पास बचेगा R E minus D cube upon R E cube बचेगा। तो हम ये कह सकते हैं कि आगे ये बचेगा मास ऑफ एम एस जो है वो बचेगा R E minus D cube upon R E cube, cross multiply कर दीजिए इंटू मास ऑफ अर्थ। ये इक्वेशन हमारे पास हो जाएगी, this is equation number seven and this is equation number eight. अब हम क्या करते हैं, इक्वेशन नंबर एट को हम इक्वेशन नंबर फोर में यूज़ करते हैं। Using equation number eight, in equation number four we have, ये देखिए अब हमारे पास आ जाएगा ग्रेविटी एट डेप्थ डी कितना होना चाहिए, हम इस क्वेश्चन इक्वेशन नंबर फोर में पुट करते हैं G upon R E minus D का square into R E minus D का cube upon R E cube into mass of earth हो जाएगा। सो, इसके साथ स्क्वायर्ड वाले टर्म यहाँ कैंसिल हो जाएगी, ऊपर पास आपके पास बचेगा आर ई माइनस डी। इसको हम थोड़ा घुमा के लिखते हैं, gravity at a depth D क्या बचेगा, इसको हम लिखेंगे जी टाइम एम ई और यहाँ बचेगा आपके पास अब आर ई माइनस डी। नीचे वाले पार्ट को हम ऐसा लिख देते हैं, क्यूब को हम ऐसे लिख सकते हैं R E square into R E. Now this part is equal to the acceleration due to gravity. तो मैं यहाँ लिखता हूँ G D is equal to G into R E minus D upon R E.
राइट। इसको हम आगे फिर लिख देते हैं G D is equal to G into, अब आर ई से दोनों को डिवाइड कर दीजिए, आपके पास यहाँ बचेगा one minus D upon R E. अब ये तो रहा हमारा मैथमेटिक्स। अब हमने इस मैथमेटिक्स का आगे रिजल्ट क्या निकला इसको हम डिस्कस करते हैं। हम इसको खोलते हैं, खोलने के बाद हम ये देखेंगे ग्रेविटी एट डेप्थ डी क्या होगी। इसको खोलिए, यहाँ आएगा, खोलने के बाद यहाँ पहले जी का यहाँ मल्टीप्लाई होगा, फिर जी का यहाँ मल्टीप्लाई होगा, तो पहले आएगा G minus, uh, G time D upon R E. तो जो gravity on the surface of earth है वो है 9.8 मीटर पर सेकेंड स्क्वायर। आप यहाँ देखेंगे इसका वैल्यू 9.8 होगा, D R radius of earth is constant, चौंसठ सौ किलोमीटर होगी। तो जितना गहराई बढ़ती चली जाएगी, as the D will keep on increasing, तो 9.8 में से जो घटने वाले टर्म है वो इंक्रीज होती चली जाएगी। This means जो ग्रेविटी विद डेप्थ जो है वो, आ, जी डी का वैल्यू घटती चली जाएगी। This means acceleration, हम यहाँ से रिजल्ट लिख देते हैं। रिजल्ट इसका क्या हुआ, result it is found that, found, it is found from equation number 9, found from equation number 9 that GD will decrease, will decrease as depth will increase, right? अब हम इसके साथ थोड़ा सा और, अ, मनोरंजन करते हैं, इसको हम फार्मूले को घुमाते हैं, उससे हम क्या सीख सकते हैं उसके, उसकी हम चर्चा करते हैं। हमने देखा कि gravity at certain depth D क्या होती है, वो होती है G into one minus D upon radius of earth. यदि हम ये माने इफ यदि आप गहराई में जाते जाते कितना गहरा चले गए, जितनी अर्थ की रेडियस है, if D is equal to R E, आप इसको उठाइए यहाँ पुट कर दीजिए, आपके पास आएगा G D is equal to G into one minus D की जगह आर ई लिख दिया और ये वहाँ भी आर ई आ गया, तो कैंसिल हो जाएगा, one minus one is equal to zero. तो आपके पास आ जाएगा at the centre of earth, ये पॉइंट है at the centre of earth, earth के सेंटर में पहुँच के ये दशा बनेगी, तो हमें कह सकते हैं gravity at the centre of earth is equal to zero. Okay, एक प्रॉब्लम हम और डिस्कस कर सकते हैं, percentage decrease in the value of G. Percentage Decrease in the value of G. Percentage decrease कितना होता है, तो परसेंटेज डिक्रीज निकलेगा कैसे, वो आपके पास आ जाएगा delta G upon G into hundred percent, ये फार्मूला लगेगा। तो आप यहाँ लिखें कि जो जी डी है वो है G minus G D upon R E. तो हमें क्या करना पड़ेगा, डेल्टा जी निकालने के लिए जो डेल्टा जी है वो जी में से आपको जी डी को घटा देना है। तो जी आपके पास ही है, जी डी का वैल्यू यहाँ से पुट कर दीजिए, minus G plus G into D upon radius of earth, तो कैंसिल हो जाएँगे। अब आपके पास बचेगा delta G is equal to G D upon R E, तो यहाँ पुट कर दीजिए, आपके पास आ जाएगा percentage decrease in gravity is delta G आपके पास आ जाएगा G D upon R E upon G, so G से जी कैंसिल हो जाएगा क्रॉस हंड्रेड परसेंट। तो but we have found that this is D upon R E cross hundred percent. This is the percentage decrease in the value of acceleration due to gravity. So with this I am going to close this video. I hope that you have enjoyed it a lot. Thank you.